स्वागत है आपका English with maya में। जैसे कि आप लोग पढ़ चुके हैं, कल अब हम मेरी फर्स्ट वीडियो आई थी जिसमें मैंने बताया था आपको कुछ एक टॉपिक लिया था जिसमें मैंने क्रेसी के रूल बताए थे। ये हमारे कौन से वर्ड चल रहे हैं? ये हमारे रूट वर्ड चल रहे हैं। कौन से वर्ड चल रहे हैं? रूट वर्ड, ठीक है, जिससे हम वर्ड को याद करवाएंगे कि एक वर्ड से हमारे कितने ढेर सारे वर्ड बन जाते हैं, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग कुछ नया पढ़ने की कोशिश करेंगे। आज हम लोग जैसे कल पढ़े थे हमने क्रेसी और आर्ची करके वर्ड पढ़ा था, आज हम पढ़ेंगे साइड। क्या पढ़ेंगे? साइड। साइड मीन्स क्या होता है? साइड मीन्स होता है हत्या, मतलब किसी को किल करना, किसी को मारना, ये होता है, ठीक है। तो चलिए क्लास शुरू होने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। देखिए जितनी भी ये ग्रामर की क्लासेस आपको दी जा रही हैं ये आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे, चाहे कोई भी one day exam हो, TGT, PGT, lt grade या DSSSB, कोई भी स्टेट लेवल का एग्ज़ाम हो, ये सब के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट वर्ड हैं। इनको आप ज़रूर याद करिए। कम से कम पाँच से छः नंबर का ये आता है आपके कंपटीशन लेवल पे, तो ज़रूर ध्यान रखें। चलिए अब हम लोग देरी ना करते हुए क्लास को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए क्या है, जैसे कि है हमारा सबसे पहला वर्ड साइड। साइड मीन्स क्या होता है? हत्या करना। अब जो वर्डों में साइड लग के आएगा देखते हैं उसे कैसे बनाएंगे वर्ड। जैसे क्या है, सोरोसाइड। क्या है? सोरोसाइड। यहाँ पे ओ नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पे हो गया सोरोसाइड। सोरोसाइड का मतलब क्या होता है? सोरोसाइड का मतलब होता है the murder of one's sister, मतलब किसी बहन की हत्या करना, अपनी बहन की अगर हत्या कर देना तो वो क्या कहलाएगा? सोरोसाइड कहलाएगा। क्या कहलाएगा? सोरोसाइड। साइड लगा हुआ ना, साइड के पहले सोरो, सोरो का मतलब होता है सिस्टर और साइड मीन्स हत्या, तो क्या हो गया? सोरोसाइड हो गया। इसी तरीके क्या होता है? मैरिटीसाइड। क्या होता है? मैरिटीसाइड। मैरिटीसाइड का मतलब क्या होता है? The murder of one's husband. The murder of one's husband मतलब मैरिटी, मैरिटी मीन्स होता है हस्बैंड और साइड, साइड मीन्स क्या होता है? साइड मीन्स होता है हमारा हत्या करना। तो यहाँ पे क्या हो गया? The murder of one's husband, मतलब एक अपने पति की हत्या करना, ठीक है। पति की हत्या करना क्या हो गया? मैरिटीसाइड हो गया। अब इसी तरीके नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा मैट्रीसाइड। जैसे अभी यहाँ था मैरिटीसाइड था, अब यहाँ पे मैट्री, सिर्फ एक वर्ड का फर्क है। देखिए इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है लोगों को, तो हम लोग कंफ्यूज ना होते हुए हम लोग ये इसमें है आर आई, इसमें है टी आर आई, बस इतना फर्क है। आप लोग मैट्री, मैट्री मीन्स होता है माता, माँ, और साइड मीन्स होता है हत्या। तो क्या हो जाएगा? मातृ हत्या। क्या हो जाएगा? मातृ हत्या, ठीक है, मैट्रीसाइड। तो क्या the murder of one's mother, मतलब माता की हत्या क्या कहलाएगी? मैट्रीसाइड कहलाएगी। और हस्बैंड की हत्या क्या कहलाएगी? मैरिटीसाइड कहलाएगी, ठीक है, ये बात ध्यान में रखिए। चलिए नेक्स्ट हमारा क्या है? नेक्स्ट हमारा साइड है फैट्रीसाइड। अब देखिए फैट्रीसाइड, फैट्री मीन्स होता है क्या? ब्रदर। क्या होता है? ब्रदर। फैट्री मीन्स होता है ब्रदर, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? भाई की हत्या। देखिए इंग्लिश में क्या लिखा हुआ, the murder of one's brother, मतलब ब्रदर मीन्स भाई, मतलब भाई की हत्या करना क्या कहलाएगा? भाई की हत्या करना कहलाएगा हमारा फैट्रीसाइड। क्या कहलाएगा? फैट्रीसाइड। चलिए बात क्लियर हो रही है ना? कमेंट करके बताएं। जिसने लाइक नहीं किया है वो लाइक करता रहे, और जिसने शेयर नहीं किया है वो शेयर भी करता रहे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा है युक्सोरीसाइड। युक्सोरीसाइड क्या होता है? युक्सोरीसाइड, युक्सोरी मीन्स होता है यहाँ पे वाइफ। क्या होता है? वाइफ, है ना। तो क्या हो जाएगा? The murder of one's wife, murder of one's wife. तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे हो जाएगा वाइफ, मतलब पत्नी की हत्या करना। क्या हो जाएगा? पत्नी, पत्नी की हत्या करना क्या कहलाएगा? युक्सोरीसाइड, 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 है ना। ये क्या हो गया? पत्नी की हत्या करना हो गया। इतनी बात क्लियर हुई ना? चलिए अब देखते हैं दूसरा साइड। दूसरा साइड हमारा क्या है? फिलीसाइड। फिली मीन्स होता है चिल्ड्रेन। क्या होता है? फिली मीन्स होता है चिल्ड्रेन। इतना याद रखिए, फिली, फिली वर्ड बस याद रखिए, साइड तो अपने आप ही याद हो जाएगा बार बार कहने से। तो हमारा क्या हो गया? फिलीसाइड। तो इसका मतलब है द मर्डर ऑफ वंस, हाँ ये हमारा ये हो गया। अब हम नेक्स्ट देखते हैं हमारा इसी तरीके क्या बन गया, ये हमारा हो गया चिल्ड्रेन का। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा है इन्फेंटिसाइड। इन्फेंटिसाइड, इन्फेंट मीन्स होता है जो बेबी मतलब अभी भी पैदा हुआ हो, जैसे क्या कहते हैं बॉर्न बेबी। क्या? बॉर्न बेबी। इन्फेंट मतलब बिल्कुल अभी पैदा होना, अभी पैदा हुआ बच्चा, अगर उसकी हत्या हो जाए तो उसे हम बोलेंगे the murder of infant, infanticide. Infant से बना इन्फेंटिसाइड, ठीक है। इन्फेंट मीन्स बिल्कुल बेबी, मतलब कि बॉर्न बेबी, ठीक। अब समझ में आई बात?
चलिए नेक्स्ट साइड देखेंगे हम। नेक्स्ट साइड, साइड मीन्स तो हत्या आपको पता ही है। और नेक्स्ट हमारा हो जाएगा पेरीसाइड। अब पेरी, पेरिस का मतलब, पेरी का मतलब होता है पेरेंट्स। क्या होता है? पेरेंट्स, ठीक है, पेरेंट्स। तो क्या हो जाएगा? मर्डर ऑफ वंस पेरेंट्स, मतलब कि माता पिता दोनों की अगर हत्या हो जाए तो उसे हम बोलेंगे पेरीसाइड। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट हमारा है रेजीसाइड। रेजी मीन्स होता है राजा या रानी, क्वीन या किंग। क्या होता है? क्वीन या किंग। तो ये हो जाएगा राजा या रानी की हत्या करना, तो वो क्या कहलाएगा हमारा? रेजीसाइड। रेजी, रेजी मीन्स राजा या रानी। ठीक है, बात क्लियर हो गई ना। इसी तरीके होता है हमारा सुसाइड। अब सुसाइड क्या होता है? सुसाइड का मतलब होता है, सु मीन्स होता है अपने आप, मतलब वन सेल्फ। क्या है? वन सेल्फ, अपने आप जो हत्या कर ले उसे हम क्या बोलेंगे? The murder of one self. ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा है क्या है? गेनोसाइड, मर्डर ऑफ रेस। क्या है? मर्डर ऑफ रेस, मतलब लोगों की हत्या करना, क्या कहलाएगा? गेनोसाइड। एक और हमारा बचा, एक और हमने देखिए लिखना भूल गए हैं और बता देते हैं। पिता की हत्या करना किसे बोलते हैं? पिता की हत्या करने को बोलते हैं पैट्रीसाइड। जैसे पेरीसाइड था, पेरीसाइड मीन्स पेरेंट्स था, इसी तरीके पैट्रीसाइड, पैट्री मीन्स होता है पिता, क्या हो जाएगा? पिता की हत्या। ठीक है, पिता की हत्या क्या कहलाएगी? पैट्रीसाइड, द मर्डर ऑफ क्या हो जाएगा? फादर। तो फादर की हत्या क्या कहलाएगी? पैट्रीसाइड। बात क्लियर हो गई ना। चलिए ये हमारे कुछ वर्ड थे जो कि हमने आज क्या सीखा। आज हमने सीखा शाइड, मतलब किलिंग वर्ड सीख लिया आज हमने। क्या रूट था हमारा? रूट हमारा था साइड। साइड को आज हम, हम लोगों ने सीख लिया। कल हमने सीखा था क्रेशी। क्रेशी मीन्स क्या था? शासन करना हमने। इसी तरीके हम वर्डों को लेके चलेंगे, इसी तरीके जितने प्रकार के हमारे वर्डों से स्पेलिंग बनती है हम वो आपको पूरी क्लियर कर देंगे। तो आशा है आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। Thank you so much.